हेलो friends, आज का Conversation है Conversation between two friends, दो मित्रों के बीच का वार्तालाप। इसमें दो मित्र आपस में स्कूल के होमवर्क के बारे में बात कर रहे हैं। I hope ये Conversation आपको पसंद आएगा और ये Conversation आपकी spoken English को सुधारने के लिए बना है। इसमें प्रैक्टिकल कंडीशंस पर Conversation बेस्ड होते हैं कि किस सिचुएशन में आपको English में कैसे बातचीत करनी है। I hope ये Conversation आपको पसंद आएगा। Conversation पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Nisha, have you completed your homework? Nisha, क्या तुमने अपना गृह कार्य समाप्त कर लिया है? होमवर्क मतलब होता है कि जो आपको स्कूल से मिला हुआ कार्य होता है, that is homework, and household work जो घर के कामकाज होते हैं उन्हें हाउस होल्ड वर्क कहते हैं। नॉट येट, अभी तक नहीं। I was so busy in household work, अभी तक नहीं, मैं घरेलू कार्य में व्यस्त थी। You are talking like a housewife, तुम एक गृहिणी के समान बात कर रही हो। How can you be busy in household work, तुम गृह कार्यों में कैसे व्यस्त हो सकती हो? Your mother does everything, तुम्हारी मम्मी सारा काम करती हैं। रीड कर लेते हैं। Nisha, have you completed your homework? Not yet, I was so busy in household work. You are talking like a housewife. How can you be busy in household work? Your mother does everything. Kirti, my mother is not well. Kirti, मेरी माता की तबीयत ठीक नहीं है। She is suffering from a disease. वह एक बीमारी से जूझ रही है या वह एक बीमारी से सफर कर रही हैं। I have to take care of her also. मुझे इन, उनका भी ध्यान रखना होता है। All the household works are done by me only. घर के सारे कामकाज मेरे ही द्वारा किए जाते हैं। What has happened to her? उनको क्या हो गया है या उनको क्या हुआ है? I met her last month. मैं उनसे पिछले महीने मिली थी। उनको क्या हुआ है? मैं उनसे पिछले महीने मिली थी। She is suffering from high fever. उनको बहुत तेज बुखार है या ये भी कह सकते हैं कि वह तेज बुखार से पीड़ित हैं। एक बार रीड कर लेते हैं। Kirti, my mother is not well. She is suffering from a disease. I have to take care of her also. All the household works are done by me only. What has happened to her? I met her last month. She is suffering from high fever. High fever मतलब तेज बुखार। नेक्स्ट पेज पर जाने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि हमारी प्ले लिस्ट को जरूर विजिट कीजिए, क्योंकि प्ले लिस्ट में इसी तरह से बहुत सारे टॉपिक्स पर बहुत सारे कॉन्वर्सेशंस हैं।
देन शुरू करते हैं। ओके टेक केयर देन अरे, फिर ध्यान रखो। If you need any kind of help you can call me any time अगर तुम्हें किसी भी चीज़ के लिए सहायता की ज़रूरत हो या तुम्हें कैसे भी सहायता की आवश्यकता हो you can call me any time तो मुझे किसी भी वक्त बुला सकती हो। थैंक यू कीर्ति कीर्ति, धन्यवाद। तो ये हमारा छोटा सा कॉन्वर्सेशन था जिसमें दो मित्रों के बीच का वार्तालाप हमने दिखाया है। ये सिचुएशन कई बार हमारे साथ आ जाती है कि हम कोई काम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि कोई पारिवारिक सदस्य बीमार है और उन्हें हमें ध्यान रखना पड़ रहा है। तो इस तरह की सिचुएशन में हमें कैसे बात करनी है, ये इस कॉन्वर्सेशन में बताया है। आई होप आपको पसंद आया है। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।